दो दिन पहले 9 नवंबर को प्रधानमंत्री कार्यालय में एक मीटिंग हुई। इस मीटिंग को प्रधानमंत्री जी के सलाहकार तरुण कपूर जी ने लिया। इस मीटिंग में दिल्ली की सारी land owning एजेंसीज को बुलाया गया, जिसमें एमसीडी, डीडीए, रेलवेज, एलएनडीओ सबके अधिकारियों को बुलाया गया और उनको सख्त आदेश दिए गए हैं कि दिल्ली में से पूरी तरह से झुग्गियों को साफ करना है, किसी भी जमीन पर झुग्गी खड़ी नहीं रहेगी, झुग्गी वालों को पूरी तरह से साफ कर देना है। ये हम पिछले कई महीनों से देख रहे हैं कि जहां जहां केंद्र सरकार की जमीन है वहां पे एक एक करके एक एक करके झुग्गियों को हटाया जा रहा है। नवंबर के ही महीने में डीपीएस मथुरा रोड के जस्ट पीछे सुंदर नर्सरी की झुग्गियों को ग्रैप के दौरान एक खास आदेश देके केंद्र सरकार की एलएनडीओ ने डिमोलिश किया। ग्रैप के दौरान डेमोलिशन अलाउड भी नहीं था, लेकिन वो एक खास परमिशन लेके आके उन्होंने उन झुग्गियों को तोड़ा। आखिरकार ये झुग्गियां तोड़ने का प्लान क्यों बन रहा है? ये झुग्गियां तोड़ने की साजिश क्यों हो रही है? क्योंकि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी दिल्ली में झुग्गियां नहीं चाहते हैं। जब विदेश से अलग-अलग उनके दोस्त आते हैं, जैसे जो बाइडन जी आए थे, जब जी ट्वेंटी के नेता आए थे, तो उनको शर्म आती है कि दिल्ली में झुग्गियां हैं और दिल्ली में झुग्गी वासी हैं। जब जी ट्वेंटी का समिट हुआ था तो दिल्ली की झुग्गियों को इस तरह से हरे कपड़े से छुपाया गया था। कई सारी दिल्ली की ऐसी झुग्गियां थीं जिनको विदेश से आने वाले नेताओं की नजर से छुपाने के लिए ऐसे हरे कपड़े लगाए गए थे। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को झुग्गी वाले पसंद नहीं हैं, उन्हें झुग्गियां पसंद नहीं हैं और वो दिल्ली से पूरी तरह से अब इन झुग्गियों को साफ करने का प्लान बना रहे हैं। लेकिन जब तक दिल्ली में अरविंद केजरीवाल की सरकार है, जब तक दिल्ली में आम आदमी पार्टी है, हम दिल्ली के हर झुग्गीवासी के अधिकार के लिए लड़ते रहेंगे। जब तक अरविंद केजरीवाल हैं, चाहे हमें कोर्ट जाना पड़े, चाहे हमें सड़क पर जाना पड़े, चाहे हमें संसद तक जाना पड़े, लेकिन हम दिल्ली में एक भी झुग्गी को तोड़ने नहीं देंगे। हम अपना एड़ी चोटी का जोर लगा देंगे कि भारतीय जनता पार्टी शासित केंद्र सरकार इन झुग्गी वालों को इतनी ठिठुरती हुई ठंड में सड़क पर ना लेके आए, उनके घर ना उजाड़े।